हरे कृष्णा, कैसे हैं आप सभी? कृष्ण की कृपा से आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और श्रीमती राधा रानी और कृष्ण की कृपा आप सभी पर हमेशा हमेशा बनी रहे, ऐसी मेरी भी कृष्ण से और श्रीमती राधा रानी से प्रार्थना है। और हम सभी पर कृष्ण की और श्रीमती राधा रानी की कृपा बनी रहे हमेशा। तो आज का रूटीन ऐसा है कि सेवा वगैरह सब कुछ हो चुका है और जो फल फ्रूट का ठाकुर जी को भोग लगाना था वो भी लगा दिया है। तो आज कुछ ज़्यादा बना नहीं है घर में, मतलब <laughs> बना है, लेकिन आज का जो है वो मैं शेयर नहीं कर रही हूँ। मेरे पास एक पहले का जो वीडियो रखा हुआ है मैं उसे आप सभी के साथ में शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें मैंने कुछ इडली और हलवा, सांभर ये सब चीज़ें बनाए थे। ये उस टाइम का है जब आम वगैरह का सीज़न चल रहा था, तो उस समय मैंने ठाकुर जी के भोग में आम और ये सब चीज़ें भी रखे थे। तो ये बहुत पहले का रखा हुआ था, तो मैंने सोचा ये वीडियो ऐसे ही रखा हुआ है तो इसे अपलोड कर देती हूँ, आप सभी लोगों को पसंद आएगा शायद, और देखकर आप भी ठाकुर जी को कुछ भोग लगाना चाहें और इस तरह से बनाना चाहें तो बना सकते हैं। तो आज मैं वही शेयर कर रही हूँ। <clears throat> और यहाँ पर देखिए हमारी एक और तुलसी महारानी जी, बहुत ही अच्छी, बहुत प्यारी और बहुत घनी सी है। आ, मैं आपको खोल के बता देती हूँ, ये देखिए, तो बहुत अच्छे यहाँ पर तुलसी जी हैं, वृंदा महारानी। और ठाकुर जी को जब भोग लगाना होता है तो यहाँ से हम तुलसी जी के पान लेते हैं उनके लिए, और ठाकुर जी के लिए उन्होंने इतनी <laughs> कृपा की हुई है हम सब पर कि वो इतनी अच्छी तरह से यहाँ उग रही हैं। और आज के जो ठाकुर जी के दर्शन हैं वो भी मैं आप सभी को करवा देती हूँ कि वो ठाकुर जी के दर्शन जो हैं वो आज मैंने भगवान को तैयार किया है। उस दिन मैं इस्कॉन टेंपल गई थी ना, वहाँ से ड्रेस लेकर आई थी, एक रेड कलर की थी और एक येलो कलर की थी। तो मैंने उनको आज येलो कलर की ड्रेस पहनाई है और वो इतनी सुंदर लग रही है उनके ऊपर। वैसे उनके ऊपर हर कलर बहुत अच्छा लगता है, ब्लू कलर उनके ऊपर बहुत बहुत फबता है, ब्लैक कलर, मतलब सारे कलर ही उनके ऊपर बहुत अच्छे लगते हैं। लेकिन जब भी हम नए नए कलर में उन्हें देखते हैं तो वो इतने सुंदर दिखते हैं, कलर सुंदर दिखते हैं। ठाकुर जी तो सुंदर है ही पहले से। तो मैं एक बार उनको आपको दिखा देती हूँ कि कितने सुंदर लग रहे हैं। तो आप दर्शन कर लीजिए पहले और उसके बाद फिर मैं रेसिपी शेयर कर दूँगी आप सभी के साथ, ठीक है। तो अगर आपको पसंद आए ये सब, जैसे वीडियो, ठाकुर जी के दर्शन और जो मैं रेसिपी शेयर करती हूँ वो सब, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक करना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को दबाएंगे तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगी, जिससे आप ये वीडियो जो है ठाकुर जी की सेवा से रिलेटेड वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो ज़रूर कीजिएगा। ये सब आप सभी के लिए है और हम सब मिलके ठाकुर जी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं और उनको प्रेम करने का प्रयास कर रहे हैं। बस तो ये सब करके हम हमारा जो असली घर भगवत धाम है वहाँ वापस जाने का प्रयास कर रहे हैं। तो कहाँ तक हम सफल हैं ये हम नहीं जानते, लेकिन हम प्रयास कर रहे हैं कि ठाकुर जी की सेवा करके हम भगवान के जो निकट जा सकें। फिर ईश्वर की जैसी इच्छा, वो हमें कहाँ स्थान देते हैं, ये सब बहुत <laughs> बड़ी और आगे की बात है। ये सब हमें नहीं सोचना है, बस इतना सोचना है कि इस दुखालय से निकलना है किसी भी प्रकार से हमें, और उसके लिए भगवान की सेवा करनी बहुत आवश्यक है। तो चलिए मैं आपको अभी ठाकुर जी के दर्शन करवा देती हूँ, उसके बाद फिर रेसिपी शेयर करेंगे। हरे कृष्णा, हरि बोल। तो यहाँ पर हम सबसे पहले सूजी का हलवा बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने ये दो चमचे भर के घी ले लिया है, गाय का घी है ये। और आपको इसमें मात्रा इस तरह से रखनी है कि आप जिस किसी भी बर्तन से मापें उस एक ही बर्तन को रखें। तो उस बर्तन से आपको किस तरह से मापना है कि जैसे एक कटोरी आपने घी लिया है तो एक कटोरी सूजी, एक कटोरी शक्कर और पाँच कटोरी आप दूध या पानी ले सकते हैं। तो बस अब हमने ये घी गरम हो गया था, उसके अंदर सूजी डाल दी है और इसे हमने भून लिया है। ध्यान रखना है कि सूजी का हमें कलर जो है वो चेंज नहीं करना है, बस ये भुन जाए, थोड़ी खुशबू आ जाए। तो इसके अंदर हमने एक मुट्ठी काजू और द्राक्ष डाल दिए हैं। काजुओं को काट लिया था और द्राक्ष को ऐसे ही डाल दिया है और एक कटोरी शक्कर डाल दी है। अगर आप लड्डू गोपाल के लिए या राधा माधव के लिए ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप एक दो चम्मच और शक्कर डाल सकते हैं। अब कई जगह पर तो ये पानी से बनता है, कई जगह पर ये दूध से बनता है। तो यहाँ अहमदाबाद गुजरात में इसे दूध से ही बनाया जाता है। तो हमें भी ऐसा ही पसंद आता है ठाकुर जी के लिए, तो हम हमेशा दूध में ही बनाते हैं, पानी में नहीं बनाते कभी। तो ये मैंने बना दिया है, मतलब मैंने <laughs> दूध में ही बना दिया है इसे। तो आप चाहें तो दूध की जगह पानी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ी सी मैंने केसर डाल दी है और अब इसे हम दूध डाल के अच्छी तरह से मिला देंगे। और केसर आप चाहें तो गर्म दूध में पहले से भी डाल के रख सकते हैं, तो जिससे कि केसर का कलर और अच्छे से आ जाएगा। और ये देखिए चलाते रहें आप इसको अच्छी तरह से, ये धीरे धीरे गाढ़ा होता रहेगा और इस तरीके से ये हलवा जो है थिक होता जाएगा। और ऊपर से मैं ये एक चम्मच भर के घी डाल रही हूँ। जो एक कटोरी मैंने घी लिया था मतलब अंदाजे से, तो उसमें से एक चम्मच आप घी बचा लें, एक चम्मच भरकर, तो ऊपर से इसे इस स्टेज पे आपको डालना है। तो जब आप इस स्टेज पे डालेंगे तो इस हलवे का स्वाद और भी ज़्यादा अच्छी तरह से निखर कर आएगा। तो एक बार इस तरह से ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। अब मैंने गैस बंद कर दी है और गैस बंद करने के बाद अब इसमें हमने इलायची पाउडर डाल दिया है और इसे हम अच्छी तरह से मिला देंगे अब। और ये हमारा जो हलवा है वो बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है, काफ़ी सॉफ्ट बना है और बहुत ही अच्छा हलवा बन के ये तैयार हो चुका है। काफ़ी लोगों को पता है कि हलवा कैसे बनता है, लेकिन सभी की थोड़ी बहुत टेक्निक अलग-अलग होती है। तो जैसे मैं बनाती हूँ मैंने वैसे आप सभी को बताया है। तो ये हलवा हमारा तैयार हो गया है। अब हम तैयारी कर लेंगे नारियल की चटनी की। तो ये एक नारियल मैंने ले लिया है, इसके मैंने छिलके जो ऊपर ये काले होते हैं ना, ये वाले नहीं निकाले हैं, कई बार मैं निकाल भी देती हूँ। एक मुट्ठी भर के मैंने इसके अंदर भुनी हुई मूंगफली डाली है और दो मुट्ठी भर के इसके अंदर मैंने ये चने की दाल भुनी हुई डाली है। ये चने की दाल जैसे भुने हुए चने आते हैं उसी में से निकाली हुई होती है। घर पे जो चने की दाल होती है उसे नहीं डाला जाता भून के। और थोड़ी सी इमली डाल दी है, करी पत्ते दस बारह डाले, हरा धनिया और ये हरी मिर्च। हरी मिर्च बहुत तीखी नहीं है इसलिए थोड़ी मैंने ज़्यादा डाली है। और हमारे राधा माधव के स्वाद के हिसाब से मैंने इसके अंदर नमक डाल दिया है। और नमक डालने के बाद अब इसे हम ढक्कन बंद करके पीस लेंगे। थोड़ा सा अगर पानी की ज़रूरत है आपको तो बीच में उसमें आप पानी डालिएगा और फिर पीसिएगा। और फिर इसे हमने एक कटोरे के अंदर रख लिया है। और मैं हमेशा नारियल की चटनी में दही मिलाती हूँ ज़्यादातर।
और कभी कभार नहीं भी मिलाती हूँ। तो ये दही से अच्छा स्वाद आता है इसके अंदर। तो एक बार आप देखिएगा इस तरह से करके। और दही अच्छा फेंटा हुआ होना चाहिए और दूसरी बात दही खट्टा नहीं होना चाहिए। अगर खट्टा होगा तो चटनी आपकी खट्टी खट्टी हो जाएगी। तो इस तरह से एक बार आप बना के देखिएगा। और ये अच्छे से मैंने इसके अंदर मिला लिया है और नमक तो हमने पहले डाल ही दिया था, तो अभी इसकी ज़रूरत नहीं है। और ये हमारी चटनी जो है हाफ डन हो गई है। अब इसके अंदर हम छौंक लगाएंगे। तो छौंक लगाने के लिए ये मैंने एक बर्तन ले लिया, इसके अंदर मैंने एक चम्मच घी डाला है और आप घी या तेल जो भी चाहें वो डाल सकते हैं और मैं घी में ही इसका छौंक लगा रही हूँ। एक छोटी चम्मच मैंने इसके अंदर चने की दाल डाली है और एक छोटी चम्मच उड़द की दाल डाली है। इसे थोड़ी देर हम भून जाने देंगे। और कई लोग नहीं भी डालते हैं चने उड़द की दाल, मैं कभी डालती हूँ कभी नहीं भी डालती हूँ। और एक चम्मच हमने इसके अंदर राई डाली है, यानी छोटी छोटी, मेरे पास जो चम्मच है वो छोटी है इसलिए दो चम्मच डालना पड़ता है, तो वो एक चम्मच होती है, वो बहुत ही ज़्यादा छोटी चम्मच है जो मेरी मसालदानी के साथ आई है। वो करी पत्ते डाल के अच्छी तरह से मैंने इसे भून लिया है और फिर चटनी के अंदर इसे हम डाल देंगे। आप चाहें तो इसके अंदर लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, खड़ी वाली जो लाल मिर्च आती है वो। और ये हमारा छौंक जो है वो अच्छी तरह से चटनी के अंदर लग गया है। और यहाँ पर मैंने दाल उबाल ली है सांभर के लिए। सांभर की रेसिपी तो मैंने कई बार आपके साथ शेयर की है, लेकिन इसके इसमें सिर्फ यही है कि मैंने एक कप तुअर दाल ली है, उसके अंदर चार पाँच कप पानी डाल के और सभी सब्जियां यानी कि गाजर, बीन्स, कद्दू, लौकी, जो भी सब्जियां आप डालना चाहें वो डाल के इसे मैंने अच्छे से सीटी लगा ली है नमक और हल्दी डाल के। और फिर उसके बाद में ये ड्रम स्टिक मैंने उबाल कर डाल दिए हैं। ड्रम स्टिक पहले डालने से बहुत फट जाते हैं और इनके अंदर सिर्फ डंठल रह जाते हैं और इस तरह से खड़े खड़े ड्रम स्टिक नहीं रहते, इसलिए मैं कई बार इस तरह से उबाल के डाल देती हूँ ऊपर से। और ये मुझे सांभर थोड़ा गाढ़ा लग रहा था, इसीलिए इसमें मैंने गरम करके पानी डाला है और ये एक चम्मच भर के हमने इसके अंदर सांभर मसाला डाल दिया है। और इसे अच्छी तरह से एक बार मिला देंगे इस तरीके से। और ऐसी कंसिस्टेंसी काफ़ी है जैसी मुझे चाहिए थी, ये अच्छी परफेक्ट कंसिस्टेंसी। आप चाहें तो और पतला कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ। वैसे सांभर में डालते नहीं हैं हरा धनिया काफ़ी लोग, लेकिन मैं डाल देती हूँ और अच्छा रहता है। तो बस हरा धनिया इसके अंदर डाल दिया है। अब इसे हम एक दूसरी गैस पे ट्रांसफ़र कर देंगे। ये तो हमें इसे उबालना है क्योंकि एक उबाल इसके अंदर आ जाए तो सारे मसाले अच्छी तरह से मिल जाएंगे जो सांभर मसाला वगैरह डाला है। तो जब तक हम ये छौंक इसका तैयार करेंगे तब तक ये अच्छी तरह से उबल जाएगा।
तो इधर हम इसका छौंक बना रहे हैं। तो इसका छौंक बनाने के लिए ये एक बर्तन रख दिया है गैस पे और उसके अंदर मैंने ये डेढ़ चम्मच भर के घी डाल दिया है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल में छौंक लगा सकते हैं। और जैसे ही घी गर्म हो गया है, मैंने थोड़ा सा जीरा डाला है इसके अंदर। और सांभर में कई लोग जीरा भी नहीं डालते, लेकिन मैं कभी-कभार डालती हूँ, कभी नहीं बड़ा नहीं भी डालती हूँ। तो और फिर उसके अंदर मैंने राई डाल दी है थोड़ी सी। इन दोनों को हम अच्छी तरह से भुन जाने देंगे और फिर इसके बाद में ये दस बारह करी पत्ते मैं इस तरह से काट के डाल रही हूँ। आप चाहें तो ऐसे ही खड़े करी पत्ते भी डाल सकते हैं। फिर ये जैसे ही थोड़ा सा भुन जाएंगे करी पत्ते, हम इसके अंदर दो तीन पिंच हींग डाल देंगे। और हींग डालने के बाद फिर थोड़ा सा और भुन जाएगा तो ये हमारा जो छौंक है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अब इसे हम सांभर में डाल देंगे। और ये जब तक हमारा छौंक तैयार हुआ है, ये सांभर देखिए अच्छी तरह से तैयार हो चुका है उबल के। और अब बस इसके अंदर मैंने छौंक डाल दिया है। इसे अब हम अच्छी तरह से मिला देंगे चम्मच की सहायता से। और बस थोड़ा सा और वो ये उबल जाए, बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, बस ये छौंक इसके अंदर अच्छी तरह से मिल जाए और खुशबू इसके अंदर बैठ जाए, बस इतना ही, एक दो उबाल आने तक। और बस फिर मैं गैस बंद कर दूंगी। और ये सांभर भी हमारा बनकर तैयार हो चुका है, देखिए यहाँ पर। और अब हम बना रहे हैं इडली। तो इडली मैं आज छौंक लगा के बना रही हूँ, तो उसके लिए ये एक क्लिप जो है वो मुझसे मिस हो गई है, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने दो चम्मच घी लिया है इस छौंक के लिए। इसमें मैंने एक मुट्ठी भर के काजू काट के डाल दिए हैं, एक चम्मच बड़ी वाली राई डाली है और कुछ दस बारह करी पत्ते काट के डाले हैं। मैंने ये तीन चीज़ें ही इसके अंदर डाली हैं। आप चाहें तो इसके अंदर उड़द दाल और चना दाल भी डाल सकते हैं, उनका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और ये हमने जो बैटर बनाया हुआ है इसके अंदर हम इस छौंक को डालेंगे। तो बैटर मैंने पहले ही अपने चैनल पर रेसिपी इसकी डाली हुई है, लेकिन फिर भी मैं आपको बड़ा-बड़ा बता देती हूँ कि ये मैंने तीन कप सूजी ली है और एक कप दही लिया है। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लिया था पहले, फिर इसके अंदर पाँच छः कप जितना पानी डाल के अच्छे से मिला के और इसे आधा घंटा रख दिया था। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप एक घंटा भी रख सकते हैं। इसके अंदर छौंक मिला दिया है और अच्छी तरह से इसे हम मिला देंगे। और नमक मैंने पहले ही इसके अंदर डाल दिया था, इसलिए मैं इसमें अभी नमक नहीं डाल रही हूँ, जब मैंने ये घोल बनाकर रखा था तभी। और ये अच्छी तरह से हम इसको मिला देंगे। ये देखिए, तो अभी इसकी कंसिस्टेंसी मुझे थोड़ी गाढ़ी लग रही है इडली के लिए, तो मैं थोड़ा सा इसके अंदर पानी डाल दूँगी और पानी डालने के बाद में फिर इसे एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे हम।
और यहाँ पर एक क्लिप और मिस हो गई है मुझसे, जिसमें मैंने एक टेबल स्पून इनो डाला है इसके अंदर और फिर इसे मैंने अच्छी तरह से फिर से फेंट दिया था। तो आप एक टेबल स्पून इसमें इनो ज़रूर डालिएगा। अब यहाँ पर ये हमने इडली मोल्ड ले लिए हैं और इसके अंदर मैं घी लगा रही हूँ। आप रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हैं, मैं भी कभी-कभी वो भी लगाती हूँ रिफाइंड ऑयल। तो सभी के अंदर हम अच्छी तरह से घी को लगा देंगे सभी मोल्ड के अंदर और अब इनमें हम इस बैटर को भर देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा आपको इन्हें खाली रखना है क्योंकि इडली फूलेंगी तो ये जो मोल्ड है उनसे फिर बाहर आने लग जाती हैं। तो जितनी इस मोल्ड के अंदर आए उसी हिसाब से आपको इसके अंदर बैटर भरना है। मैं ये आप देखिए इस तरीके से आपको थोड़ा-थोड़ा खाली छोड़ना है। और ये हमारी इडली जो है वो आ, मतलब इडली बैटर जो है वो हमने अच्छे से इसमें भर दिया है। और इधर हमने पानी गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था, तो ये पानी भी हमारा गर्म हो चुका है अच्छी तरह से, आप देख सकते हैं। अब ये मोल्ड इसके अंदर रख देंगे और करीब हम 15 से 20 मिनट के लिए इनको रखेंगे हाई फ्लेम पे। और ये हमारी 15 से 20 मिनट में एकदम परफेक्ट इडली बन के तैयार हो जाएंगी। और आप देखिएगा, हो सकता है कम ज़्यादा समय भी लग सकता है, लेकिन 15 से 20 मिनट में हो जाती हैं। और ये देखिए मैंने 20 मिनट के बाद इसे खोल कर देखा है तो ये हमारी इडली अच्छी तरह से फूल चुकी हैं। तो मैंने इन्हें यहाँ निकाल लिया है। इन्हें 2-3 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद इसमें से निकालेंगे। गरम-गरम निकालने से इडली अच्छी तरह से इसमें से निकलती नहीं है। जब ये ठंडा हो जाए तभी इसमें से निकालिएगा। और यहाँ पर मैंने ठाकुर जी के भोग के लिए थाली निकाल ली है और इनके अंदर हम सभी चीज़ों को परोस लेंगे और फिर हम अपने ठाकुर जी को भोग लगाएंगे। तो रेसिपी कैसी लगी वो सब आप बताइएगा मुझे कमेंट करके। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। चलिए हम ठाकुर जी का भोग लगा देते हैं और देखने के लिए धन्यवाद। हरे कृष्णा, हरि बोल।